वीवर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लोनिंग के बारे में के क्लोनिंग कैसे किया जाता है और इसकी शुरुआत कब हुई और अब तक कौन कौन से जांदारों पर क्लोनिंग का अमल किया है जी हाँ मैं हूँ शानवाज और आप देखरे टेकनिकल टेंक्स चैनल हमारा चैनल सबस्काइब कीजिए और बिल के आईकन पे क्लिक कीजिए आकि आप हमारे ने वीडियो से बाहबादा है तो वीवर चलिए शुरू करते हैं पहले बात करेंगे कि क्लोनिंग किसे कहते है क्लोनिंग से मुराद बुन्यादी तो पर तो एक ऐसी अमल की होती है कि जिसमे किसी भी जानदार की तोलीद बालपाज दीगर नोपैदावार यनि रिप्रोडक्शन करने के लिए गेर जिनसी एसेक्सुल तोलीद का सहारा लिया जाता है गेर जिनसी तोलीद ऐसी तोलीद को कहा जाता है कि जिसमे जिनसी नोपैदावार, सेक्सुल रुप्रोड़क्शन की मानन दो वालिदेन, नर्ण और मादे के तुलीदी खलियात का मिलाब वाकिय नहीं होता जैसे आम खालत में होता है बलके वालिदेन में से सिर्फ किसी एक वालिद या वालिदा बसूरत दो जिन सी जांदार के खलियात या विरासी मादे से नया जांदार पैदा हो जाता है इसका तरीककार कुछ यू है जिसमें किसी भी जिन्दा जानदार का हुलिया लेकर इसकी करीबन हुबहु काफी बना लिया जाता है इसमे माधा जानदार का हुल्या लेकर इसमे से मरकदा यfangी जिसमे डीन आ होता है निकालकर पैंग दे फिर दुसरे प्रत की जिसम का कोई भी खल्या सेल्ज ले और इसके मरकदे को माधा जिनसी खल्या से मिलाए अब आपके पास एक ऐसा हुल्या है जिसमें मरकज़ा या DNA एक परत का और बाकी का हुल्या सिल एक मादय का है पिर इसमें हुल्वी तक्सीम शुरू करवा कर इसको रह ममदर में इबलान्ट कर दे इस तरह डिलूरी के बाद एक ऐसा जानदार बनेगा जो के मरकज़े वाले हुल्ये सिल्ज की मकमल कापी होगा परस करें आप एक बेल का कलोनिंग करना चाहते है गाए का जिन्सीख सिल्ज लेकर उसमे से मरकदा यनि डी एने को निकाल कर पैंग दे बेल के जिसम के किसी जगा से खुलिया ले और उसमे से DNA मरकदा निकाल कर वो गाय के खुलिये में ये DNA डाल दे और उसके बाद किसी मादे गाय में इंप्लांट करके खुली तक्सीम कामर शूरू करे इस तरह जो बच्चा पैदा होगा वो हुब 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 उस बेल का कापी होगा यनि उस में उस गाय के DNA का अमल दखल में होगता वो सेम सेम उस बेल के कापी होगा मुम्किने आपको समझ आ गई होगी अब बात करेंगे क्लोनिंग की हिस्ट्री के बारे में वीवर इस तरीके को पहली मरतबा करीबं 20 साल कबल इस्तिमाल करके डोली नामी बेल बनाई गई और इस से करीबं दो दरजन चांदार बनाए जा चुके है अब चाइना के सेंदानों ने इस तरीके को इस्तिमाल करके दुनिया का पहला बंदर भी बना लिया है अब तक मुक्तलिब टक्नीकी मसाइल की वज़ा से बंदरों की क्लोने करना मुम्किन नहीं हो रहा था लेकिन अब ये मुम्किन हो गया वीवर बंदर इसलिए अहम है के बंदरों का डी एन ए तकरीबन इनसानों से मशाबहा है यही नहीं बलके अब डी एन ए में कांड जान चांट के एक तरीके खरस्पर के जड़िये बंदरों में अपनी मर्जी की इन्सानी जिम्हाती बिमारीा मतारब करवाना भी मुम्किन ऋर इसको इनसानों की बिमारी को समझने और इनको तजरिबाती इलाज के लिए इस्तिमाल किया जा सकेगा तक्नीकी तवर पर ये तरीका अब इनसानों बे भी मुम्किन है ये इखलाकी मसाइल की वज़ा से फिल वक्त इसकी इजाज़त नहीं मुम्किन है वक्त के साथ इनसानों के जहन में तबदीली आ जाए और इनसानों की क्लोनिंग बे शुरू हो जाए तो ये टी आज वीडियो क्लोनिंग के बारे में आपको हमारी वीडियो कैसे लगी तो हमारी होसलाबजाई के लिए ताके हम आपके लिए नए वीडियो ला सके कमेंट्स लाइक और शेर केजिए